नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। गंगा जल आपूर्ति योजना और Gayaji Dam को मिला राष्ट्रीय पुरस्कार। बिहार के आठ मेडिकल कॉलेजों के बदले गए अधीक्षक और प्राचार्य। होली से पहले बिहार में महंगाई की मार। Nagaland चुनाव में चिराग को मिली दो सीट तो वहीं जे डी यू को बस एक। भारत को हराकर ऑस्ट्रेलिया पहुंची वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। गंगा जल आपूर्ति योजना और Gayaji Dam को मिला राष्ट्रीय पुरस्कार। आज यानी कि शुक्रवार को दिल्ली में आयोजित विशेष समारोह में बिहार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में शामिल गंगा जल आपूर्ति योजना और फल्गु नदी पर बने Gayaji Dam को केंद्र सरकार द्वारा स्थापित संस्था Central Board of Irrigation and Power के द्वारा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय पुरस्कार सी बी I P award दो हज़ार बाईस प्रदान किया गया है। विभाग की इस उपलब्धि को लेकर जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने कहा है कि ये अति महत्वाकांक्षी योजनाएं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अनूठी परिकल्पना और दूरदृष्टि का परिणाम है। उन्होंने कहा कि इस योजनाओं का नाम मुख्यमंत्री के निर्देश पर ही रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह अवार्ड प्रत्येक वर्ष जल संसाधन, ऊर्जा और गैर पारंपरिक ऊर्जा के क्षेत्र में बेहतरीन परियोजनाओं को दिया जाता है। मालूम हो कि इस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में केंद्रीय मंत्री आर के सिंह मौजूद रहे। बिहार के आठ मेडिकल कॉलेजों के बदले गए अधीक्षक और प्राचार्य। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार के आठ मेडिकल कॉलेजों के अधीक्षक और प्राचार्य को बदल दिया गया है। बता दें कि जारी की गई अधिसूचना के अनुसार आठ मेडिकल कॉलेजों में अधीक्षक की पोस्टिंग की गई है, तो वहीं दो कॉलेजों में नए प्राचार्य की तैनाती की गई है, जिनमें डॉक्टर रेणु रोहतगी को एन एम सी एच में और डॉक्टर दिनेश कुमार को बेतिया मेडिकल कॉलेज में प्रिंसिपल बनाया गया है। वहीं वर्तमान में बेतिया मेडिकल कॉलेज में प्रधानाध्यापक के पद पर डॉक्टर दिनेश पोस्टेड है। इसके अलावा जिन लोगों को अधीक्षक के रूप में आठ मेडिकल कॉलेजों में पोस्टिंग की गई है, उनमें डॉक्टर राजीव रंजन को Nalanda medical college, doctor Shri Prakash Singh को अनुग्रह नारायण मेडिकल कॉलेज गया, उदय नारायण सिंह को Bhagalpur medical college, doctor Deepak Kumar को S K M C H Muzaffarpur, doctor Alka Jha को Darbhanga medical college, doctor Arun Kumar Sinha को Pawapuri medical college, doctor Malti Kumari को मधेपुरा मेडिकल कॉलेज और डॉक्टर सुधा भारती को बेतिया मेडिकल कॉलेज का अधीक्षक के रूप में पोस्टिंग मिला है। होली से पहले बिहार की राजधानी में शराब जब्त। होली आने वाली है और ऐसे में शराब तस्कर काफी सक्रिय हो गए और लगातार शराब की तस्करी को अंजाम दे रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार की राजधानी पटना का है, जहां मद्य निषेध विभाग और पुलिस की टीम के द्वारा सूचना के आधार पर भारी मात्रा में अवैध अंग्रेजी शराब की खेप को बरामद किया गया है। बता दें कि यह खेप पटना के कोतवाली थाना क्षेत्र में एक ऑल्टो कार से लाई गई थी, जो कि पुलिस को सड़क पर लावारिस रूप में पड़ी मिली थी। फिलहाल अभी पुलिस के द्वारा शराब की खेप को लाने वाले शराब तस्कर की तलाशी की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार में शराबबंदी किए सात साल पूरे हो गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी पुलिस और मद्य निषेध विभाग के द्वारा आए दिन अवैध शराब की खेप बरामद की जाती है। गया एयरपोर्ट को मिला आतंकी का धमकी भरा पत्र। बिहार के गया जिले में स्थित गया एयरपोर्ट के डायरेक्टर के नाम आतंकी संगठन के द्वारा एक धमकी भरा पत्र भेजा गया है। बता दें कि इस पत्र में आतंकी के द्वारा गया एयरपोर्ट को ड्रोन हमले से उड़ाने की धमकी दी गई है, जिसके बाद अब इस एयरपोर्ट में सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। मालूम हो कि पहले की तुलना में वर्तमान में गया एयरपोर्ट के आंतरिक परिसर में यात्रियों की जाँच प्रक्रिया और भी सख्ती से की जाने लगी है। वहीं एयरपोर्ट के बाहरी परिसर में चौकसी बढ़ा दी गई है और हर आने जाने वाले लोगों पर ध्यान रखी जा रही है। इसके अलावा एयरपोर्ट ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि ए टी सी को भी अलर्ट मोड में रख दिया गया है और सुरक्षा से संबंधित सभी बिंदुओं पर निगरानी को और भी बढ़ा दी गई है। इसके अलावा एयरपोर्ट और यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए सी I S F के जवानों को खास निगरानी का निर्देश दिया गया है। यू पी और बिहार के लिए शुरू हुई सोलह जोड़ी स्पेशल ट्रेनें। होली में अब कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में रेलवे के द्वारा यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए यू पी और बिहार के लिए सोलह जोड़ी होली स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि जिन सोलह स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है उनमें शून्य चार शून्य चार आठ स्लैश शून्य चार शून्य चार सात Anand Vihar Muzaffarpur festival express, शून्य चार शून्य छह शून्य स्लैश शून्य चार शून्य पाँच नौ Anand Vihar Jaynagar festival special express, शून्य चार शून्य छह दो शून्य चार शून्य छह एक Delhi Barauni Delhi festival special express, शून्य चार शून्य सात शून्य शून्य चार शून्य छह नौ आनंद विहार सीतामढ़ी आनंद विहार एक्सप्रेस समेत कई ट्रेनों के नाम शामिल है। बता दें कि इस बात की जानकारी पुमरे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि इससे पहले भी रेलवे के द्वारा होली को लेकर कई ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया जा चुका है। नालंदा मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर हुए लापता। बुधवार की शाम नालंदा मेडिकल कॉलेज के फार्माकोलॉजी विभाग के अध्यक्ष एवं परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संजय कुमार लापता हो गए हैं। बता दें कि उनकी कार बीते दिन यानी कि गुरुवार की सुबह गांधी सेतु के पास से लावारिस हालत में बरामद की गई है। मालूम हो कि गाड़ी से उनके दोनों मोबाइल और चश्मा को भी बरामद किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि पत्रकार नगर थाने में डॉक्टर की पत्नी प्रोफेसर शालिनी के द्वारा लिखित रूप में डॉक्टर के अपहरण होने की प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। वहीं पीड़ित परिवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब तक उन्हें किसी तरह की फिरौती का कॉल भी नहीं आया है। मालूम हो कि डॉक्टर की पत्नी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार डॉक्टर बुधवार की शाम यह कहकर घर से निकले थे कि वह मुजफ्फरपुर के पास किसी कॉलेज का निरीक्षण करने जा रहे हैं, जिसके बाद शाम सात बयालीस बजे उन्होंने अपनी पत्नी को कॉल कर कहा कि जाम में फंसने के कारण उन्हें देरी हो गई, लेकिन उसके बाद जब रात ढाई बजे तक उनके फोन पर कॉल किया गया तो फोन का कोई जवाब नहीं मिला। फिलहाल पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है।
Tejashwi यादव के विभाग से आनंद किशोर को किया गया पदभार मुक्त। एक तरफ जहां बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के नगर विकास विभाग एवं पटना मेट्रो के प्रबंध निदेशक के प्रधान सचिव आनंद किशोर को अतिरिक्त प्रभार से मुक्त कर दिया गया है, यानी कि अब वह सिर्फ बिहार बोर्ड के अध्यक्ष ही रह गए हैं। वहीं दूसरी ओर बिहार सरकार के द्वारा राज्य में कई वरिष्ठ आई ए एस अधिकारियों को नई जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। मालूम हो कि जिन तीन आई ए एस अधिकारियों को नई जिम्मेदारी सौंपी गई है उनमें योजना विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणीश चावला, धर्मेंद्र सिंह और पटना के नगर आयुक्त अनिमेश कुमार परासर का नाम शामिल है। जानकारी के लिए बता दें कि अरुणीश चावला को नगर विकास विभाग और पटना मेट्रो का प्रबंध निदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं धर्मेंद्र सिंह को खान एवं भूतत्व विभाग और अनिमेश कुमार परासर को नगर विकास विभाग के विशेष सचिव का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। होली से पहले बिहार में महंगाई की मार। बिहार में एक तरफ जहां लोगों के बीच होली को लेकर उत्साह का माहौल है, तो वहीं दूसरी ओर होली से पहले बढ़ती महंगाई को लेकर लोग काफी परेशान भी है। मालूम हो कि बिहार में एक तरफ जहां रसोई गैस की कीमतों में पचास रुपए तक की बढ़ोतरी हुई है, तो वहीं दूसरी ओर किराना सामानों पर भी लगभग दस फीसदी तक की बढ़ोतरी हो गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार जहां मैदा और आटा की कीमत में दस रुपए की बढ़ोतरी हुई है, तो वहीं गुड़ और चीनी में भी दो से तीन रुपए प्रति किलो में बढ़ोतरी हुई है। अगर बात ड्राई फ्रूट्स की करें तो ड्राई फ्रूट्स में छुहारा की कीमत में तीन सौ रुपए प्रति किलो से बढ़कर चार सौ पचास रुपए प्रति किलो हो गई है। इसके अलावा रिफाइंड और सरसों तेल चालीस रुपए प्रति लीटर तक सस्ता हुआ है। चुनाव आयोग पर एस सी के फैसले का आर जे डी ने किया स्वागत। चुनाव आयोग के कामकाज में विश्वसनीयता आ सके, इसको देखते हुए बीते दिन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा चुनाव आयोग के सदस्यों के चयन प्रक्रिया में बदलाव को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया। बता दें कि लिए गए फैसले के अनुसार मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति अब सीधे केंद्र सरकार के द्वारा न की जाकर के नियुक्ति की सिफारिश प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता विपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कमेटी के द्वारा की जाएगी। वहीं कोर्ट के इस फैसले को लेकर आर जे डी की ओर से स्वागत करते हुए आर जे डी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी के द्वारा कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ के द्वारा तीन सदस्यों की कमेटी बनाने का जो निर्णय लिया गया है वह बिल्कुल स्वागत योग्य है। उन्होंने कहा कि इससे न केवल आम लोगों की विश्वसनीयता चुनाव आयोग के कामकाज पर बढ़ेगी, बल्कि इससे राजनीतिक पार्टियों की भी विश्वसनीयता बढ़ेगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार अब चुनाव आयोग की नियुक्ति प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता विपक्ष और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कमेटी के द्वारा विचार विमर्श करके ही की जाएगी। Nagaland चुनाव में चिराग को मिली दो सीट, तो वहीं जे डी यू को बस एक। बीते दिन Nagaland में हुए चुनाव का परिणाम आ चुका है। बता बता दें कि जारी किए गए परिणाम के अनुसार इस चुनाव में बी जे पी और एन डी पी पी गठबंधन के द्वारा बड़ी जीत हासिल की गई है। मालूम हो कि एक तरफ जहां एन डी पी पी गठबंधन को पच्चीस सीटों पर जीत मिली है, तो वहीं बी जे पी को बारह सीटों पर और कांग्रेस को चार सीटों पर जीत मिली है। इसके अलावा अगर बिहार की तीन पार्टियों की बात करें तो चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास पार्टी के द्वारा दो सीटों पर जीत हासिल की गई है, जबकि चिराग पासवान की पार्टी के प्रत्याशी नौ सीटों पर दूसरे स्थान पर है। इसके अलावा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जे डी यू के द्वारा महज एक सीटों पर जीत हासिल की गई।
वहीं दो सीटों पर जे डी यू दूसरे स्थान पर रही। इस चुनाव में सबसे बुरा हाल उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव की पार्टी आर जे डी का रहा। बता दें कि आर जे डी Nagaland में एक भी खाता नहीं खोल पाई। तमिलनाडु में बिहारियों पर हुए हमले को लेकर विधानसभा में भिड़े पक्ष और विपक्ष। बिहार विधानसभा के बजट सत्र के पांचवें दिन तमिलनाडु में हुए बिहारियों पर हमले को लेकर पक्ष और विपक्ष के बीच जमकर हंगामा हुआ। एक तरफ जहां पक्ष की ओर से उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव ने कहा कि तमिलनाडु में ऐसा कोई हमला बिहारियों पर हुआ ही नहीं है, बी जे पी और मीडिया वाले इसको लेकर सिर्फ अफवाह फैला रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर बी जे पी के द्वारा Tejashwi यादव को चुनौती देते हुए कहा गया कि अगर तमिलनाडु में इस तरह का कोई हमला हुआ होगा तो Tejashwi यादव को सदन में खड़े होकर सबके सामने माफी मांगनी होगी। वहीं इसके बाद सदन में Tejashwi यादव और नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा के बीच बहस होनी शुरू हो गई। इस दौरान विजय सिन्हा के सवाल का जवाब देते हुए Tejashwi यादव ने कहा कि वे तमिलनाडु अडानी के प्लेन से नहीं गए थे, जिसके बाद भाजपा के विधायक वेल में आ गए, जिस पर Tejashwi यादव ने कहा कि इन पर तो कार्रवाई करनी चाहिए, जिसके बाद विधानसभा अध्यक्ष ने कार्रवाई की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया। बढ़ती महंगाई को लेकर राजद ने पोस्टर लेकर केंद्र सरकार को घेरा। बिहार विधानसभा के पांचवें दिन सदन के शुरू होने से पहले ही आर जे डी के द्वारा बढ़ती महंगाई को लेकर विधानसभा परिसर में पोस्टर के साथ केंद्र सरकार का विरोध किया गया। बता दें कि जिस पोस्टर को लेकर राजद के द्वारा केंद्र सरकार के खिलाफ विरोध किया जा रहा है, उस पोस्टर में एक महिला है जो कह रही है कि कब तक झेल लेंगे कमर तोड़ महंगाई की मार, हर चीज हो गई है खरीदने की क्षमता के साथ बर्बाद हो गई Holi और सारे तीज त्योहार, अब और नहीं चाहिए मोदी सरकार। बता दें कि इस पोस्टर को देखकर यह साफ पता चलता है कि राजद इस पोस्टर के माध्यम से लोगों को दिखाना चाहती है कि जनता अब मोदी सरकार से परेशान हो गई है। इसके साथ ही राजद इन पोस्टर के माध्यम से बी जे पी को चुनौती दे रही है कि आने वाले समय में नरेंद्र मोदी के सरकार को उखाड़ फेंक दिया जाएगा। वहीं विधायकों के हाथों में मौजूद पोस्टर में दिखाया गया है कि मोदी सरकार की अमृतकाल बजट में घरेलू सिलेंडर के दाम में पचास रुपए तो वहीं कमर्शियल सिलेंडर के दाम में दो सौ से तीन सौ रुपए तक की बढ़ोतरी हुई है। Nagaland में हुए चुनाव को लेकर सुशील कुमार मोदी ने सी एम नीतीश पर कसा तंज। बीते दिन Nagaland में हुए चुनाव का परिणाम सामने आ चुका है, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जे डी यू को केवल एक सीटों पर जीत मिली। वहीं इस पर बी जे पी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह पर तंज कसते हुए कहा है कि उत्तर पूर्व के तीनों राज्यों में सहयोगी दलों के साथ बी जे पी का दोबारा सत्ता में लौटना दो हजार चौबीस के लोकसभा चुनाव का पहला ट्रेलर है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार की पार्टी जे डी यू के द्वारा पूरी ताकत लगाकर Nagaland में चुनाव लड़ी गई थी और उन्हें एक ही सीट पर जीत मिल पाई। वहीं ललन सिंह बिहार के आधा दर्जन मंत्रियों का कैंप करवाया था, लेकिन फिर भी उन्हें संतुष्टि लायक सफलता नहीं मिल पाई। भारत को हराकर ऑस्ट्रेलिया पहुंची वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में। ऑस्ट्रेलिया ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी दो हज़ार तेईस टेस्ट सीरीज में वापसी की है। शुरुआती दोनों मुकाबले हारने के बाद कंगारू टीम ने इंदौर टेस्ट में भारत को नौ विकेटों से हरा दिया। इस जीत के साथ ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस फाइनल में पहुंच गई है। छिहत्तर रनों के मामूली लक्ष्य का पीछा करने उतरी कंगारू टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी। दिग्गज ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने पारी के पहले ही ओवर में उस्मान ख्वाजा को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। तब ऑस्ट्रेलिया का स्कोर शून्य था और ख्वाजा भी बिना खाता खोले ही आउट हुए। लेकिन लेकिन इसके बाद ट्रेविस हेड और मार्नस लाबुशेन ने न सिर्फ ऑस्ट्रेलियाई पारी को संभाला बल्कि शानदार जीत भी दिलाई। भारतीय स्पिनर्स उनका विकेट लेने में नाकाम रहे और ऑस्ट्रेलिया ने नौ विकेटों से जीत दर्ज कर ली। ट्रेविस हेड ने नाबाद उनचास रनों की पारी खेली जबकि लैबुशेन अट्ठाईस रन बनाकर नाबाद लौटे। अब सीरीज का चौथा और अंतिम टेस्ट मैच नौ मार्च से अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। भारत अगर अंतिम टेस्ट जीत जाती है तो सीरीज पर तो कब्जा होगा ही। इसके अलावा टीम लगातार दूसरी बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने में कामयाब हो जाएगी। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारा पूछेगा सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारा पूछेगा सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अखिलेश यादव, शंकर मुखिया, सोनम देवी, अरुण प्रभाकर, अर्जुन राम, जितेंद्र कुमार, रविशंकर, कुश कुमार यादव, कविता कुमारी, मोहम्मद नौशद राजा, रेणु कुमारी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, अहमद, मृत्युंजय कुमार, नुन्नू कोलू कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपकी होली की तैयारी कैसी चल रही है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।